हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज हम बात करने वाले, अगर आप दोस्तों उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप यहां पे घर बैठे बहुत आसानी से Ration Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं Ration Card online करने से लेकर Ration Card डिजिटल होने तक का पूरा प्रोसेस आपको एक ही वीडियो में मिलने वाला है। दोस्तों अगर आप ये पूरी जानकारी अच्छे से समझना चाहते हैं दोस्तों तो आप हमारे वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, इसके बाद ही आपको आप पूरा कंप्लीट प्रोसेस समझ में आएगा। चलो दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ई डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे आ जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे राइट साइड में अपना लॉगिन टाइप सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना यूज़र आईडी टाइप कर लेना है। यूज़र आईडी टाइप करने के बाद आपको फिर नीचे दिए गए बॉक्स में पासवर्ड भी फिलअप कर लेना है, जो कि आपको पासवर्ड मिला होगा वही पासवर्ड आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे दिए गए बॉक्स में कैप्चा फिलअप कर लेना है। कैप्चा को एज इट इज़ fill up करना है। इसके बाद ब्लू बटन यानी कि सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप रीडायरेक्ट हो जाते हैं अपने उत्तर प्रदेश ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। दोस्तों इस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारी सर्विसेज देखने को मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे इस वेबसाइट की हेल्प से आप दोस्तों आजाद निवास, हैसियत प्रमाण पत्र, दोस्तों खेत की खता जो खतौनी होती है उसे भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। दोस्तों राइट साइड में डाउन कॉर्नर में क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम यहाँ पे Ration Card यानी कि इंटीग्रेटेड जो पोर्टल होता है उस पर आ जाते हैं। इसके बाद आपको अप्लाई फॉर इंटीग्रेटेड सर्विस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक और नया पेज ओपन होकर आ जाता है, जहां पे दोस्तों हमें ऊपर से थर्ड थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों हम सीधे रीडायरेक्ट हो जाते हैं खाद्य रसद आपूर्ति विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी आईडी है, ऑपरेटर आईडी। इसके बाद दोस्तों आप NFSA पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको दोबारा से NFSA पे क्लिक करना है। दोस्तों इसके बाद आपको लेफ्ट साइड में अपना माउस का जो कर्सर लेके जाना है। इसके बाद आपके सामने ड्रॉप डाउन यानी कि होवर की तरह एक शटर की तरह एक स्लाइड ओपन होके आती है, जहां पे आपको Ration Card की सारी सर्विसेज यहां पे देखने को मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों अप्लाई new Rashan Card वाले लिंक पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पॉपअप पेज खुल के आता है, जहां पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको अपना क्षेत्र सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आगे बढ़े बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों फर्स्ट स्टेप में हमें सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं अपना आय प्रमाण पत्र का जो डेटा है पूरा अपने पास जो एप्लीकेशन नंबर है उसे यहाँ पे एंटर करना है। दोस्तों टोटल छः स्टेप्स में हम यहाँ पे Ration Card apply करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी और सर्टिफिकेट आईडी इंटर कर लिया है। इसके बाद आगे बढ़े बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट स्टेप हमारा क्लियर हो चुका है। इसके बाद हम सेकंड स्टेप में रीडायरेक्ट हो जाते हैं।
सेकंड स्टेप में दोस्तों आपको यहाँ पे मुखिया की जानकारी आपको फिलअप करना होता है। जैसा कि सबसे टॉप पे आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे आय प्रमाण पत्र के अकॉर्डिंग जो भी डिटेल था वो ऑटोमेटिकली फिलअप होके आ जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पे मुखिया का जो डिटेल्स है फिलअप करना होता है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं विकास खंड सिलेक्ट करना है, अपने ग्राम पंचायत का नाम और कोटेदार का नाम सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं परिवार के मुखिया का विवरण। दोस्तों परिवार का मुखिया के विवरण फिलअप करने के लिए इसमें मुखिया का नाम हिंदी में, अंग्रेजी में, उनके पति का नाम हिंदी इंग्लिश में, उनकी माता का नाम हिंदी इंग्लिश में और उनके पिता का नाम हिंदी इंग्लिश में। इसके बाद दोस्तों आप किस वर्ग से बिलोंग करते हैं आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। इसके बाद दोस्तों जन्मतिथि, मोबाइल नंबर। इसके बाद दोस्तों अगर आपके पास गैस कनेक्शन है तो हाँ कर सकते हैं या, या फिर ना पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे मोस्ट ऑफ मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि दोस्तों आप हमेशा ना ही फिलअप करें, क्योंकि नहीं रहेगा तो आपका Ration Card जो है कि जल्दी अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों मैं आपको मैं पूरा डिटेल्स भर के दिखा रहा हूँ यहाँ पे। जैसे कि मैंने यहाँ पे जो मुखिया का जितना भी जानकारी था मैंने यहाँ पे फिलअप कर लिया है। इसके बाद आगे बढ़े यानी कि अल्ट जी भी प्रेस करते हैं तो भी आप नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट हो जाते हैं। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक छोटा सा पॉपअप आता है जहाँ पे देखने को मिल जाता है कि आपने सेकंड स्टेप को प्रॉपर तरीके से क्लियर कर लिया। ओके पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों हम थर्ड स्टेप पे रीडायरेक्ट हो जाते हैं। दोस्तों इस स्टेप में आपको अपना जो वर्तमान एड्रेस है यानी कि जो आपका करंट एड्रेस है और परमानेंट एड्रेस है दोस्तों आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे पिन कोड टाइप कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके गांव का नाम हिंदी या फिर इंग्लिश में आपको यहाँ पे टाइप करके लिख लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको अगर सेम एज एड्रेस है दोस्तों आप यहाँ पर चेक बॉक्स पे टिक कर सकते हैं। जो ऊपर आपने एड्रेस प्रोवाइड किया था वो ऑटोमेटिकली नीचे वाले सेक्शन में फिलअप होकर आ जाता है। इसके बाद दोस्तों सुरक्षित करे वाले बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद वापस से पॉपअप देखने को मिल जाता है दोस्तों। इसके बाद हम सीधा रीडायरेक्ट हो जाते हैं नेक्स्ट पेज पे। दोस्तों ये पेज सबसे इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों यहाँ पे मैक्सिमम आप सेवन मेंबर ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे मेंबर्स ऐड करने के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं टॉप राइट कॉर्नर में नया नए परिवार का सदस्य जोड़े का हमें एक बटन देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस बटन पे आपको ईजिली क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया फॉर्म पेज ओपन होकर आ जाता है, जहाँ पे आपको जो मुखिया है, मुखिया से संबंधित जितने भी फैमिली मेम्बर हैं उनकी डिटेल्स यहाँ पे आपको one by one fill up कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं रिलेशन टाइप आपको सिलेक्ट कर लेना है। आपके केस में जो भी रिलेशन टाइप होगा आपको वहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मेंबर का हिंदी में नाम और इंग्लिश में नाम और मेंबर के फादर का नेम और डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद उनकी वार्षिक एनुअल इनकम कितनी उसे टाइप कर लेना है। इसके बाद आधार एंटर करना है, इसके बाद सबमिट कर देना। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक और मेंबर यहाँ पे ऐड हो चुका है। दोस्तों अगर आपके हिसाब से अगर आपने कोई गलती की है मेंबर ऐड करने में तो आप वहाँ पर एडिट भी कर सकते हैं। दोस्तों मेरे केस में दो ही मेंबर थे। इसके बाद मैं आगे बढ़े बटन पे क्लिक करूंगा, जिसके बाद मैं रीडायरेक्ट हो जाऊंगा नेक्स्ट पेज पर। दोस्तों नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट होने के बाद दोस्तों यहाँ पे बैंक डिटेल आपसे पूछी जाती है। दोस्तों यहाँ पे बैंक डिटेल आप मुखिया का या फिर मुखिया के हस्बैंड का यहाँ पे एंटर कर सकते हैं।
दोस्तों बैंक डिटेल में मुखिया का नाम सिलेक्ट करना है, ऑटोमेटिक नाम सिलेक्ट होकर आ जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पे उसके बैंक का नेम सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों बैंक का ब्रांच जहाँ भी लोकेट होता है यहाँ पे हमें लिस्ट में देखने को मिल जाता है। अपने बैंक ब्रांच का लोकेशन ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आईएफएससी कोड जो होता है ऑटोमेटिकली फिलअप होकर आ जाता है। इसके बाद आपको अकाउंट नंबर एंटर करना है। इसके बाद आगे बढ़े बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे पांचवें स्टेप पे आ जाते हैं। दोस्तों पांचवें स्टेप में आप यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है दोस्तों। यहाँ पे हमें, हमने मुखिया की जो डॉक्यूमेंट होती है दोस्तों उसे यहाँ पे अपलोड करना होता है। जैसे आगे मुखिया की फ़ोटो, मुखिया का बैंक अकाउंट पासबुक और मुखिया का आधार कार्ड, यहाँ पे तीन डॉक्यूमेंट जो है कि आपको साइज़ सेट करके यहाँ पे अपलोड करना होता है। तो दोस्तों मैं आपको पूरी जानकारी अपलोड करने का प्रोसेस भी अच्छे से बताने वाला हूँ। दोस्तों आप वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करते रहें। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोटो अपलोड करने के लिए दोस्तों फ़ोटो का साइज़ है जो 132 बाई 170, यानी कि जो इसका लेंथ, इसका जो विथ और हाइट है 132 बाई 170 के बीच में होना चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पे मैं आपको गूगल पर लेकर आ गया हूँ दोस्तों। यहाँ पे हम लोग रिड्यूस इमेज टाइप कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों इस वेबसाइट की हेल्प से आप इमेज रिड्यूस कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पे दोस्तों आपको साइज़ बनाना सिखाएंगे कि 132 बाई 70 का इमेज कैसे क्रिएट करते हैं। आपको दोस्तों सिंपली गूगल पे आना है, यहाँ पे 132 बाई 70 170 फोटो टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं माई ए डी डी आर वाली वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाना। इस वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों आपको ब्राउज़ करना है। ब्राउज़ करने के बाद दोस्तों आप जिस भी सदस्य का Ration Card बना रहे हैं उसका, यानी कि जो मुखिया होता है उसका फ़ोटो यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। दोस्तों फ़ोटो अपलोड करने के लिए आपने जिस भी डायरेक्टरी में आप फ़ोटो रखा है वहाँ से जो मेंबर है उसका फ़ोटो सिलेक्ट करना है। इसके बाद फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्वालिटी टाइप यहाँ पे मैं 90 रखने वाला हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे विथ 132 और हाइट 170 पिक्सल्स सेट करके गो बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों ऑटोमेटिकली फ़ोटो रिसाइज होकर आपके डाउनलोड वाले फोल्डर में डाउनलोड हो जाता है। इसके बाद दोस्तों मुखिया की फ़ोटो पे क्लिक करना है। ब्राउज़ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोटो को अपलोड कर देना है। इसके बाद दोस्तों हम बैंक पासबुक वाले सेक्शन में आ जाना है। दोस्तों यहाँ पे बैंक पासबुक यहाँ पे मैक्सिमम हंड्रेड के बी का होना चाहिए, जो कि मेरे पास अभी इस समय जो पासबुक है वो 110 के बी का है। दोस्तों यहाँ पे भी मैं आपको रिड्यूस वाली वेबसाइट पर लेके जाऊँगा। दोस्तों यहाँ पे रिड्यूस I M G type करना है। इसके बाद फर्स्ट लिंक पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने रिड्यूस इमेज वाली वेबसाइट खुल के आ जाती है। इसके बाद दोस्तों सिलेक्ट इमेज करना है, पासबुक अपलोड करना है, इसके बाद साइज़ देना है। साइज़ देने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे विथ और हाइट दे सकते हैं, जिसके हिसाब से साइज़ ऑटोमेटिकली कंप्रेस होकर आ जाती है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सेवेंटी फाइव के बी का मैंने कंप्रेस कर लिया है फोटो को। इसके बाद पासबुक वाले सेक्शन में आना है, यहाँ पे ब्राउज बटन पे क्लिक करके फ़ोटो अपलोड कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको आधार कार्ड भी अपलोड कर देना। दोस्तों यहाँ पे वापस से मैं आपको रीडायरेक्टरी में लेके जाकर दिखा रहा हूँ, जहाँ पर मैंने पर्टिकुलर पर्सन का यहाँ पे जो फ़ोटो रखा था। यहाँ पे दोस्तों आधार वाले सेक्शन में आने के बाद यहाँ पे आधार अपलोड कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पे पूरा जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है प्रॉपर तरीके से साइज़ बनाया है। इसके बाद दोस्तों आगे बड़े बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने पॉपअप आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सक्सेसफुली यहाँ पे हमारा जो फाइनल स्टेप में हम लोग ग्रांट कर चुके हैं। दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों फाइनल स्टेप में हमें यहाँ पे यस और नो यानी कि हाँ और ना का कंडीशन सिलेक्ट करना होता है। यहाँ पे दोस्तों आपको सभी कॉलम्स में नो फिलअप करना है, जैसा कि मैं यहाँ पे आपको फिलअप करके दिखाता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो उद्घोषणा होता है यानी कि जो चेक बॉक्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सामने राशन नंबर जनरेट होकर आ चुका है। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट आपको राशन नंबर नोट करके रख लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको वापस स्लाइड कराना है। इसके बाद चेक फॉर्म पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। इसके बाद राशन नंबर पेस्ट करना है। इसके बाद सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास यहाँ पे ड्राफ्ट कॉपी मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे आपको ड्राफ्ट कॉपी इसलिए मिलती है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर आपने कोई मिस्टेक की है तो आप एडिट बटन पर क्लिक करके वापस से जाकर के वहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों मैं इसे हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी में कस्टमर को प्रिंट करके देने वाला हूं। दोस्तों यहाँ पे फिलहाल में मैं सेव करके अपने सिस्टम में रख ले रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डुप्लीकेसी के लिए फॉरवर्ड भी करना होता है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। दोस्तों ये स्टेप आप करते हैं तभी आपका Rashan Card डिजिटलाइज प्रोसेस के लिए आगे फॉरवर्ड कर दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पे वापस स्लाइड पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों सबसे नीचे आना है, देख सकते हैं यहाँ पे मिडल वाले सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पे अपना Rashan Card टाइप करने के बाद दोस्तों डुप्लीकेसी के लिए फॉरवर्ड कर देना। अगर आपका Rashan Card डुप्लीकेट नहीं होता है तो इसकी फाइनल रिसिप्ट निकल के आती है, जिसे जिसे आपको खाद्य एवं रसद विभाग में ले जाकर जमा करना होता है। इसके बाद दोस्तों 10 से 15 दिन के अंदर में आपका Rashan Card डिजिटल हो जाता है। दोस्तों अगर वीडियो में दी गई जानकारी यदि अच्छी लगी तो please like share subscribe comment अवश्य करें। धन्यवाद।